जब कभी श्राद की बात आती है तो हमारे बन में गया का ध्यान जरूर आता है आखिर क्यूं लोग गया जाते हैं क्यूं ये माना जाता है कि गया में जाकर अगर आप अपने पित्रों को वहां पर उनका पिंड़दान करेंगे वहां पर तरपन करेंगे तो ज़्यादा करेंगे और जानेंगे कि गया का महत्व क्या है एक सवाल मेरा और है इसी से जुड़ा हुआ कि जैसे कोई वृत हम करते हैं माली जये महाशिवृत्री है नवरात्री है दिवाली है हुली है इन सब के पीछे ये भी कहा जाता है कि इसका एक पौराडिक महत्व है तो क्या पित्रपक्ष का भी जिक्र कहीं या इसका कोई पौराडिक महा तो उन दिनों में कहीं मिलता है प्रति एक गरंथ में पित्रों का महत्वा आता है कोई भी आप चाहे सिव महापुरान ले लिजे चाहे आप रामचरित मानस ले लिजे रामाइन ले लिजे रामाइन में भी यहां पर एक विर्तान्त आता है कि राजा जब दसरत जी का आता है यहां तक का यहां पर यह वर्णन भी आया है कि समय जब राजा दसरत की जो मिर्थ अवस्ता की जब सूचना भगवान राम को प्राप्त होई तो भगवान राम स्राद्ध की सामगरी लेने के लिए गए थे और जब समय कुछ अधिक होने लगा था तो राजा दसरत ज अगर हम सास्त्र को गहनता के साथ इनका अध्यन करें और आप देख लिए अगर हम कोई भी कर्व अपने घर में शुरू करते हैं कोई भी पूजन अर्चना ध्यान बंदना होती है तो सर्व प्रतम उसमें नांदी मुक्ष राद्ध किया जाता है यानि उसमें भी हम अपन अधिर वहां ज snack है और वहां जाने का अगर आप वहां जाके कर रहे हैं और घर से कर रहे हैं तो दोनों का एक फ्रक क्या है कि देखिए वर्तमान समय में हम आपको बताना चाहेंगे कि गया स्राद का जो की जो Вिदी है मान लिजे कोई हमारे पितर हमारे पिता जी हमारे दादा जी हमारे परदादा जी माता जी दादी जी कोई भी ऐसा कोई बन जाता है कहने का तात पर यह है कि हम ये इनके इन प्रकारेन भूल जाते हैं हमने उनका स्राद नहीं किया थे हम उनके तिथी भूल गये। और जब हम उनका स्राद्ध करना भूल जाते हैं या उनको मानने लिजए किसी का संसकार पूरा नहीं हुआ किसी कोई हमाई पूर्व समय में क्या होता था कि पूर्व समय में मनुस्य 2-2-3 तिन विबाह कर लिया करता था और उसके पश्चाद जो है वो कुछ पत्नियों को जो घर से बाहर भेज देता था छोड़ देता था तो उनका पूर्ण रोप से उनके पुत्र उनका अंतिम संस्कार नहीं कर पाते थे तो इस कारणास वह पित्र तो बन नहीं पाते थे प्रेत योनी में वो भटकने लग जाते थे तो प्रेत योनी से मुक्तित दिलाने के लिए गया नामक तीर्थ में स्राद्ध किया जाता है यानि सर्वपरतम हमने उन पित्रों को नारायन बनाना है क्योंकि जब तक हमने पित्र नारायन नहीं बनाए है तब तक वह पित्र नहीं है पित्र वही हैं जो भगवान नारायन के चरणों में समावेस जिनका हो गया है जो नारायन से समलित हो गया है जो भगवान नारायन से मिल गया है वही हमारे पित्र हैं लेकिन पित्र तब नारायन के पास उनका इस्थान नारायन के पास मिलता है जब हम उनका विदिवत तरीक जिन पित्रों का येन गिन प्रकारण भूल के भूल से भी दाहसनश्कार नहीं होता है वो पित्र बन साथ तो प्रेट योनी से मुक्तन दिनाने के लिए गया में स्राध किया जाता है और तत्र पस्चाध गया में स्राद करने के पश्चाद विदिबत तरीके से घर में उनका स्राद किया जाना चीए धर्म क्या है? धर्म कैसे चलता है? धर्म से जुड़े सारे सवाल और उनके जवाब आपको यहीं मिलेंगे आपको मारे सारे जुड़े रहें और देखते रहें डेली इंसाइडर का स्पेशल प्रोग्राम धर्म पत